ठीक है। अहमदाबाद दिवाली शिविर, जहां अलग अलग राज्यों से दस हज़ार से अधिक संख्या में बच्चे, अलग अलग शिक्षा संस्थाओं से छात्र और हर उम्र के लोग सात दिन के ये शिविर में आए हैं। सात्विक वातावरण और सात्विक माहौल बना हुआ है यहाँ पे। जाते ही मैं रजिस्ट्रेशन काउंटर पे पहुँचा, जहाँ मेरी डिटेल लिखकर मुझे एक पास इशू कर दिया गया। अगले सात दिन के लिए ये मेरी आईडी है और मुझे मेरे रुकने के कमरे के बारे में बता दिया गया। ढूंढते ढूंढते मैं अपने रूम में पहुंच गया। सुबह स्नान आदि से निवृत्त होकर नहा धो के तैयार होने के बाद मैं पहुंच गया नदी किनारे। वहाँ सभी लोग सूर्य को अर्घ्य दे रहे थे, तो मैंने भी सूर्य को अर्घ्य दिया। सूर्य को अर्घ्य देने में हमें स्वतः सूर्य किरण युक्त जल चिकित्सा का फ़ायदा मिलता है, बौद्धिक शक्ति में चमत्कारिक लाभ होता है, ओज तेज में वृद्धि भी होती है।
उसके बाद हमें ध्यान भी करवाया गया। उसके बाद इसी बीच भूख भी लग गई थी। खोजते खोजते मैं भोजनालय में पहुंचा। सेवादार को पास दिया, मैं भोजन लिया और लाइन में बैठ गया। वाह, क्या भोजन है! ऐसा तो भोजन करने के बाद कभी महसूस ही नहीं हुआ था। भोजन के बाद भी शरीर हल्का महसूस हो रहा था। क्या अद्भुत सेवा का नज़ारा था। कुंटलों में सब्जी थी वहाँ। इनको देखकर मेरा मन भी किया सेवा करने का। वहाँ एक सज्जन ने बताया सेवा क्यों करनी चाहिए, सेवा का उद्देश्य क्या है। सेवा का उद्देश्य क्या है? सेवा के द्वारा तुम्हारा हृदय शुद्ध होता है, अहम भाव, घृणा, ईर्ष्या, उच्चता की भावना और इसी प्रकार की सारी नेगेटिव भावनाओं का नाश होता है तथा नम्रता, शुद्ध प्रेम, सहानुभूति और दया जैसे गुणों का विकास होता है। सेवा से स्वार्थ भावना मिटती है, द्वैत भावना खत्म होती है, जीवन के प्रति दृष्टिकोण विशाल और उदार बनता है।
साध्वी बहन का सत्संग हो रहा था, जहां मैं बापूजी द्वारा बताई ज्ञान की बातें सीखी। फिर उन्होंने संकीर्तन करवाया।